Hello and welcome to code with RSV. आज की वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं SOLID Principles के बारे में। इस वीडियो में हम देखेंगे कि SOLID Principles क्या होते हैं और हमें उनकी क्यों ज़रूरत होती है, और उसके बाद हम वन बाय वन इन प्रिंसिपल्स को समझेंगे, उनके कोड एग्जांपल्स देख देख के कि कोड में उनको कैसे यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले ये SOLID Principles क्या है। SOLID Principles एक famous computer scientist Robert J Martin, जिन्हें अंकल बॉब के नाम से भी जाना जाता है, उनने इंट्रोड्यूस किए थे। इन पांचों प्रिंसिपल्स को सॉलिड एक्रोनिम बाद में माइकल फेदर्स ने प्रोवाइड किया था। ये पांच प्रिंसिपल्स से मिलकर बने होते हैं जो कि Object-Oriented class design के कुछ गाइडलाइंस हमें प्रोवाइड करते हैं। ये हमें कुछ सेट ऑफ रूल्स और बेस्ट प्रैक्टिसेस बताते हैं जो कि हमें फॉलो करने चाहिए हमारी class structure को डिजाइन करते टाइम। तो हमें इन प्रिंसिपल्स की ज़रूरत क्यों है? इन प्रिंसिपल्स की ज़रूरत हमें पड़ती है ताकि हम अपना कोड अंडरस्टैंडेबल बना सकें, रीडेबल बना सकें और टेस्टेबल बना सकें। तो ये तीनों चीज़ें करने से क्या होता है? तो फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर आपने कभी programming की है तो आप इस लेवल का कोड लिख लेते होंगे कि जो प्रॉपरली एग्जीक्यूट होके सही आउटपुट देता है। बट जब आप किसी टीम में काम करोगे, किसी बड़े प्रोजेक्ट में काम करोगे, तो सिर्फ उतना काफ़ी नहीं है। आपको ऐसा कोड लिखना है जो ना कि सिर्फ सही वर्क करे, बल्कि आपके साथ के जो डेवलपर्स हैं वो उसको समझ पाएँ, उसको टेस्ट कर पाएँ, ताकि आप लोग साथ में एक ही कोड बेस पे काम कर सकें। तो अगर आप SOLID Principles को फॉलो करेंगे तो इससे आपका कोड इजीली रीडेबल होगा, इजीली टेस्टेबल होगा और आप एक टीम में प्रॉपरली वर्क कर पाएंगे। तो जैसा कि हमने पहले भी बताया था कि सॉलिड एक एक्रोनिम है, ये पांच डिफरेंट प्रिंसिपल्स हैं जो मिलकर SOLID Principles बनाते हैं। इनमें सबसे पहला होता है सिंगल Responsibility Principle, फिर open closed principle, Liskov substitution principle, interface segregation principle और Dependency Inversion Principle. अभी इन पांचों प्रिंसिपल्स को डिटेल में हम कोड एग्जांपल के थ्रू समझेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक सैंपल एप्लीकेशन क्रिएट कर रखी है जिसमें कि मेरी एक सर्कल क्लास है और उस सर्कल क्लास में ये एक रेडियस प्रॉपर्टी है। और इसके बाद मैं मेन मेथड पे आऊँ तो मेन मेथड में मैं सिंपली एक सर्कल क्रिएट कर रहा हूँ फाइव रेडियस का, उसका एरिया कैलकुलेट कर रहा हूँ और उसको प्रिंट कर रहा हूँ। तो अगर मैं इसको रन करके देखूँ यहाँ पे तो मेरा ये एरिया प्रिंट हो गया और उसके बाद डेमो ऐप डॉट सर्कल मेरा सर्कल यहाँ प्रिंट हो गया है। तो अब वन बाय वन हम SOLID Principles के बारे में पढ़ेंगे और इस एप्लीकेशन के थ्रू हम देखेंगे कि कब हम इन प्रिंसिपल्स को ब्रीच कर रहे हैं और कैसे हम अपने कोड बेस को मॉडिफाई कर सकते हैं इन प्रिंसिपल्स को फॉलो करने के लिए। तो सबसे पहला प्रिंसिपल होता है सिंगल Responsibility Principle. ये प्रिंसिपल कहता है कि एक क्लास की सिर्फ एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए और उसका चेंज होने का सिर्फ एक ही रीजन होना चाहिए। तो मेरी ये जो प्रोग्राम क्लास है इसके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है एक तो ये जो कोर कोड है मेरा सर्कल क्रिएट करने का और मेथड्स कॉल करने का वो है, और उसके बाद इसको कैलकुलेट एरिया में कैलकुलेशंस करनी होती हैं एरिया की, और उसके बाद इसको प्रिंट का मेन लॉजिक चलाना होता है। तो इसके ऊपर अभी तीन रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। तो ये कोड बेस अभी सिंगल Responsibility Principle को ब्रीच कर रहा है। तो अब हम देखते हैं कि हम इस कोड को कैसे मॉडिफाई कर सकते हैं सिंगल Responsibility Principle को फॉलो करने के लिए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो कैलकुलेट एरिया का काम है ये कहीं से भी प्रोग्राम क्लास की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। ये सर्कल का रेडियस कैलकुलेट कर रहा है तो इसको सर्कल के अंदर मूव कर देना चाहिए। तो मैं यहाँ पे एक मेथड क्रिएट करूंगा और यहाँ से ये उठा के मैं यहाँ पेस्ट कर दूंगा, और उसके बाद यहाँ मुझे इसकी कोई ज़रूरत नहीं है और मैं simply circle dot get area कर सकता हूँ। तो अब इसके ऊपर एरिया कैलकुलेशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, ये सिंपली सर्कल से गेट एरिया कर रहा है और उसको प्रिंट कर दे रहा है। तो अब इससे एक रिस्पॉन्सिबिलिटी हमने कम कर दी है, अब इस पे सिर्फ दो रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। तो अब इसके बाद आते हैं प्रिंट पे। तो प्रिंट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी कहीं से भी प्रोग्राम क्लास की नहीं है, क्योंकि प्रिंट करना एक प्रिंटर स्पेसिफिक टास्क है। मैं चाहूँ तो कंसोल पे प्रिंट कर सकता हूँ, मैं चाहूँ तो एक फाइल में प्रिंट कर सकता हूँ, मैं चाहूँ तो एक एक्सटर्नल प्रिंटर अटैच करके उसमें प्रिंट कर सकता हूँ। जब भी मैं प्रिंट करने की फंक्शनैलिटी चेंज कर रहा हूँ, मेरी प्रोग्राम क्लास उससे अफेक्ट नहीं होनी चाहिए। तो इस प्रिंट मेथड को मैं यहाँ से बाहर मूव करूंगा और उसके लिए मैं एक यहाँ पे नई क्लास क्रिएट करूंगा प्रिंटर नाम की। इस प्रिंटर में मैं ये मेथड को मूव कर दूंगा। तो अब इस पॉइंट पे मेरे मेन मेथड में सिर्फ ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उसको कोर कोड एग्जीक्यूट करना है। इवन कैलकुलेट एरिया मेथड खुद कुछ नहीं कर रहा है, ये गेट एरिया करके उसको प्रिंट कर रहा है। तो कैलकुलेट एरिया करना शेप्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी हो गई है और प्रिंट करना प्रिंटर की रिस्पॉन्सिबिलिटी हो गई है। तो इस पॉइंट पे मेरी application single Responsibility Principle को फॉलो कर रही है। इसके बाद आते हैं हमारे सेकंड प्रिंसिपल पे, जो कि है Open-Closed Principle. ये प्रिंसिपल कहता है कि एक क्लास ओपन होनी चाहिए एक्सटेंशन के लिए पर क्लोज्ड होनी चाहिए मॉडिफिकेशन के लिए। तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि हम अपनी एप्लीकेशन में अगर कोई नई फंक्शनैलिटी ऐड कर रहे हैं तो उसके लिए हमें एग्जिस्टिंग क्लास को चेंज करने की ज़रूरत नहीं होनी चाहिए। तो अब वापस अपने कोड बेस पे आके देखते हैं इसका क्या मतलब है। तो अभी के लिए मेरे पास यहाँ पे एक सिंगल सर्कल क्लास थी। अब मैं यहाँ पे एक और क्लास ऐड करना चाहता हूँ रेक्टेंगल। तो मैं यहाँ पे फॉर एग्जांपल ये रेक्टेंगल क्लास मैंने यहाँ पे ऐड कर दी है, जिसमें कि एक लेंथ, एक ब्रेड्थ और एक गेट एरिया मेथड है, जैसा कि यहाँ था, जो कि लेंथ इंटू ब्रेड्थ रिटर्न करता है। तो इसके बाद आते हैं मेन मेथड पे। तो जैसे कि मैं यहाँ पे सर्कल क्रिएट कर रहा था, मैं चाहूँ तो एक रेक्टेंगल क्रिएट कर सकता हूँ। तो length equal to let's say four ब्रेड्थ इक्वल टू फाइव। ये मेरा रेक्टेंगल है। अब मुझे जो कैलकुलेट एरिया पहले मैं कर रहा था सर्कल पे, अब मुझे रेक्टेंगल पे भी करना है। तो बट जो मेरा मेथड था वो रेक्टेंगल एक्सेप्ट नहीं करता, तो मुझे यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, मुझे यहाँ पे एक नया मेथड बनाना पड़ेगा जो रेक्टेंगल एक्सेप्ट करता हो, जो यहाँ पे गेट एरिया करेगा। और सिमिलरली मुझे यहाँ पे प्रिंटर के अंदर भी एक नया मेथड बनाना पड़ेगा जो रेक्टेंगल एक्सेप्ट करता हो। तो ये मेरे लिए एक प्रॉब्लम है। बेसिकली जब भी मैं एक नई शेप ऐड कर रहा हूँ, मुझे ये प्रिंटर क्लास और ये प्रोग्राम क्लास में नई चीज़ें ऐड करनी पड़ रही हैं। तो ये एक प्रॉब्लम है, इसकी ज़रूरत मुझे नहीं होनी चाहिए क्योंकि मेरी नई शेप इंक्लूड होने का यहाँ पे कुछ फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए था। तो इसको मैं कैसे हैंडल कर सकता हूँ? तो इसको हैंडल करने के लिए मैं यहाँ पे इसको एक्सट्रैक्ट करूँगा एक इंटरफेस में। तो मैंने यहाँ पे एक इंटरफेस बना लिया और इसको मैं नाम देता हूँ आई शेप, और इसी को मैं यहाँ पे इम्प्लीमेंट करूँगा दोनों जगह पे। और इसके अंदर अभी के लिए एक मेथड है डबल गेट एरिया। तो अब मैं देखता हूँ इसका क्या मेरे को फ़र्क पड़ता है। तो अब जबकि मैं यहाँ पे प्रिंटर में जाता हूँ तो मैं यहाँ उसको बोल सकता हूँ कि ये आई शेप को प्रिंट करेगा। तो अब इस नए अगर मैं कोड फ्लो की बात करूं तो मैं एक नई शेप यहाँ पे इंट्रोड्यूस कर सकता हूं बिना कोई एक नया कैलकुलेट एरिया मेथड क्रिएट करे और बिना एक कोई कुछ भी यहाँ पे प्रिंटर में चेंज करे। मेरे existing methods as it is work करेंगे और मैं नई शेप्स यहाँ इंक्लूड कर पाऊंगा। तो अब मेरा कोड Open-Closed Principle को फॉलो कर रहा है क्योंकि मैं इसमें नई शेप इंसर्ट कर सकता हूं और मुझे प्रिंटर या प्रोग्राम क्लास चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके बाद हमारा नेक्स्ट प्रिंसिपल होता है Liskov Substitution Principle. ये प्रिंसिपल कहता है कि डिराइव्ड या चाइल्ड क्लासेस अपने पेरेंट या बेस क्लास का सब्सटीट्यूट होनी चाहिए। तो एक बार हम कोड एग्जाम्पल में देखते हैं इसका क्या मतलब है। तो अब हम इसमें एक नेक्स्ट शेप इंट्रोड्यूस करेंगे स्क्वायर। तो अब हमारी एप्लीकेशन में हमें स्क्वायर शेप की ज़रूरत है, तो मैं यहाँ पे नीचे एक स्क्वायर शेप क्रिएट करूँगा। इसके बाद एक पॉइंट आता है कि हर एक स्क्वायर एक रेक्टेंगल भी होता है। तो क्या मैं अपने स्क्वायर को आई शेप से इनहेरिट कराने की बजाय रेक्टेंगल से इनहेरिट करा सकता हूँ? तो अगर ये चीज़ हम करते हैं तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे स्क्वायर बना लिया है। तो जब मैं ये करता हूँ मेरे पास एक बड़ी प्रॉब्लम आती है कि क्या होगा जब कोई लेंथ या ब्रेड्थ को सेट करेगा। मैं चाहूँ तो गेट एरिया ओवरराइड कर सकता हूँ कि वो लेंथ स्क्वायर या ब्रेड्थ स्क्वायर दे, बट ये दोनों मेरी पब्लिक प्रॉपर्टीज़ हैं जो यहाँ एक्सेसिबल है। तो जैसे कि मैं यहाँ पे अगर एक स्क्वायर क्रिएट करता हूँ तो ये यूज़र यहाँ पे लेंथ ब्रेड्थ सेट कर पा रहा है, और जब वो एरिया कॉल करेगा तो मुझे यहाँ पे ओवरराइड करना पड़ेगा कुछ कि जिससे कि ये लेंथ और ब्रेड्थ का स्क्वायर ना प्रोवाइड करके कुछ और वैल्यू प्रोवाइड करे। मैं अगर नई प्रॉपर्टी भी इंट्रोड्यूस करता हूँ साइड के लिए तो भी लेंथ और ब्रेड्थ यूज़र के पास हमेशा अवेलेबल रहेंगी जिनको कि वो यहाँ पे सेट कर सकता है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स मुझे फेस करनी पड़ेंगी अगर मैं स्क्वायर को रेक्टेंगल से इनहेरिट कराऊंगा। तो इस टाइम पे हमारा Liskov Substitution Principle ब्रीच हो रहा है, क्योंकि स्क्वायर एक अच्छा सब्स्टिट्यूशन नहीं है रेक्टेंगल के लिए। अगर कोई बंदा अज्यूम कर रहा है कि उसके पास एक रेक्टेंगल है तो उस जगह पे वो स्क्वायर को यूज़ नहीं कर सकता है। तो इस पॉइंट पे हम Liskov Substitution Principle को फॉलो करेंगे। तो हम इसको रेक्टेंगल से ना इनहेरिट करके आई शेप से इनहेरिट कराएंगे और यहाँ पे इसकी एक इम्प्लीमेंटेशन दे देंगे। मैं एक प्रॉपर्टी इंट्रोड्यूस कर देता हूँ यहाँ पे साइड की, और यहाँ पे मैं रिटर्न कर दूँगा साइड का स्क्वायर। अब हमारा कोड Liskov Substitution Principle को फॉलो कर रहा है। तो आपके पास कभी भी ऐसी सिचुएशन आती है कि आपकी एक चाइल्ड क्लास है जो पेरेंट क्लास को एज इट इज़ नहीं ओवरराइड कर सकती, बेसिकली चाइल्ड क्लास से पेरेंट क्लास को नहीं रिप्लेस कर पा रहे, तो उस टाइम पे आपको क्लियरली ये चीज़ दिखनी चाहिए कि आप ये गलत कर रहे हैं, ये पेरेंट चाइल्ड का कॉम्बिनेशन फिर नहीं बन सकता है, आपको ये कॉम्बिनेशन चेंज करना पड़ेगा। ये प्रिंसिपल बस इतना कहता है। इसके बाद हमारे पास फोर्थ प्रिंसिपल आता है interface segregation principle. Interface segregation principle इतना कहता है कि क्लासेस को कभी भी हमें फोर्स नहीं करना चाहिए उन फंक्शन को इंप्लीमेंट करने के लिए जिनकी उन्हें ज़रूरत नहीं है। तो इसका एक एग्जांपल देखते हैं। एक नई शेप हमारी एप्लीकेशन में इंट्रोड्यूस करते हैं क्यूब नाम से। क्यूब भी एक शेप होती है। तो मैं अगर यहाँ पे एक पब्लिक क्लास क्यूब बनाऊँ और उसको आई शेप से मैं इनहेरिट कराता हूँ और यहाँ पे मैं इम्प्लीमेंट इंटरफेस करूँगा और ये क्यूब शेप में भी एक मैं साइड प्रोवाइड कर दूंगा जो इसकी हर साइड को डिनोट करेगी। और उसके बाद आता है कि मुझे गेट एरिया की एक इम्प्लीमेंटेशन देनी है। तो अब मेरे पास ये प्रॉब्लम आ गई कि क्यूब में कोई एरिया नाम की चीज़ नहीं होती है। क्यूब एक थ्री डी शेप है, क्यूब में वॉल्यूम होता है, सरफेस एरिया होता है, बट उसमें एरिया नाम की कोई चीज़ नहीं होती है। तो इस पॉइंट पे अगर मैं इसको इस तरीके से ब्लैंक छोड़ के कुछ भी डमी वैल्यू भी रिटर्न करा देता हूँ तो भी वो गलत है। मुझे इस तरीके से काम नहीं करना है, ऐसी डमी वैल्यू रिटर्न नहीं करानी है आपको कभी भी। अगर आपकी एक क्लास है जो आपको लग रहा है आई शेप से यहाँ होनी चाहिए बट मैच नहीं कर रही है, इस पॉइंट पे आपको अपने इंटरफेस को सेग्रीगेट करना है। तो इंटरफेस को हम कैसे सेग्रीगेट करेंगे, उस टाइम पे हम आई शेप का नेम चेंज कर देंगे आई टू डी शेप। इसको मैं रीनेम कर देता हूँ आई टू डी शेप, और मैं यहाँ एक नया इंटरफेस क्रिएट करूँगा आई थ्री डी शेप, और इसके अंदर मैं एक मेथड डाल देता हूँ गेट वॉल्यूम का। और इसके बाद मैं यहाँ पे एक और इंटरफेस बना दूंगा, इनका पेरेंट इंटरफेस जो होगा पब्लिक इंटरफेस आई शेप, और ये अभी के लिए कुछ भी नहीं करेगा, बस ये उसको इनहेरिट करेंगे। तो अगर कोई भी ऐसी कॉमन फंक्शनैलिटी होती है जो टू डी और थ्री डी शेप दोनों में चाहिए, वो मैं आई शेप में डाल सकता हूँ। तो इस पॉइंट पे मेरे ये जो पहले वाले शेप्स थे वो आई टू डी शेप से इनहेरिट करेंगे, बट मेरा जो क्यूब है वो थ्री डी शेप से इनहेरिट करेगा।
और मुझे यहाँ पे गेट एरिया की ज़रूरत नहीं है, मैं यहाँ पे रिटर्न करा दूँगा जो क्यूब का वॉल्यूम होता है। यहाँ मैं इसको एक बार क्लीन अप कर देता हूँ रेक्टेंगल, और मैं यहाँ पे एक नई I three D shape create करूँगा, cube equal to new cube, side equal to five. और मैं कैलकुलेट एरिया में इसको पास नहीं कर सकता हूँ क्योंकि ये मेरे को एरर देगा कि ये थ्री डी शेप है, ये टू डी शेप में कन्वर्ट नहीं हो सकती है। तो मैं इसको प्रिंट में पास करूंगा और यहाँ प्रिंटर में मैं चेंज कर दूंगा कि ये टू डी शेप ना एक्सेप्ट करके शेप को एक्सेप्ट करे। तो ये इस प्रिंसिपल का सबसे बड़ा बेनिफिट होता है कि जो भी फंक्शनैलिटीज शेप पे अप्लाई होती हैं वहाँ पे मैं अब आई शेप यूज़ कर पाऊंगा। जो फंक्शनैलिटीज टू डी शेप के स्पेसिफिक है वहाँ मैं टू डी शेप यूज़ करूंगा, जो फंक्शनैलिटीज थ्री डी शेप के स्पेसिफिक है वहाँ मैं थ्री डी शेप यूज़ करूंगा। तो इस तरीके से मेरी सभी क्लास सिर्फ उन्हीं फंक्शनैलिटीज का यूज़ करेंगी जो उन पर एप्लीकेबल है, ना कि मुझे ज़बरदस्ती वहाँ पे कोई ऐसी फंक्शनैलिटी इंप्लीमेंट करनी पड़ रही है जो उस क्लास पे एप्लीकेबल नहीं है। इसके बाद आता है हमारा फिफ्थ और लास्ट प्रिंसिपल जो कि है डिपेंडेंसी इन्वर्जन प्रिंसिपल। तो ये प्रिंसिपल कहता है कि high level classes low level classes पे डिपेंड नहीं करनी चाहिए, दोनों हाई लेवल और लो लेवल एब्स्ट्रैक्शंस पे डिपेंड करने चाहिए। तो इसका क्या मतलब है? तो अगर मैं शेप्स की बात करूं तो शेप में ऑलरेडी मैं ये प्रिंसिपल फॉलो कर रहा हूं कि मेरे अगर मैं प्रोग्राम क्लास की बात करूं तो वो डायरेक्टली इन पे डिपेंडेंट नहीं है, ज़्यादातर मेथड्स या प्रिंटर क्लास इंटरफेसेस को यूज़ कर रहे हैं। बट अगर मैं प्रिंटर क्लास की बात करूं तो कल को अगर मैं प्रिंटर क्लास की जगह पे कोई दूसरा क्लास यूज़ करना चाहता हूँ, मैं सी एस वी प्रिंटर यूज़ करना चाहता हूँ, मैं फाइल प्रिंटर यूज़ करना चाहता हूँ, एक नई क्लास बन रही है उसको यूज़ करना चाहता हूँ, तो उसके स्पेसिफिक मुझे यहाँ पे चेंजेस करने पड़ सकते हैं क्योंकि हो सकता है उसमें प्रिंट मेथड का सिग्नेचर कुछ और हो और मुझे एज इट इज यहाँ पे चेंज करना पड़ेगा। तो ये प्रिंसिपल कहता है कि ऐसी सिचुएशन में मुझे एज इट इज प्रिंटर को ना यूज़ करके एक इंटरफेस यूज़ करना चाहिए। तो मैं यहाँ पे इसका एक इंटरफेस एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ, एक्सट्रैक्ट इंटरफेस आई प्रिंटर नाम से, जो कि एक शेप को प्रिंट करेगा। और मैं यहाँ पे एक आई प्रिंटर का ऑब्जेक्ट बनाऊंगा और उस पर प्रिंट कॉल करूंगा। तो अब इस पॉइंट ऑनवर्ड मैं ये कह सकता हूं कि मैं कोई भी प्रिंटर यूज़ करूंगा, चाहे वो फाइल प्रिंटर हो, सी एस वी प्रिंटर हो, वो इस इंटरफेस को इम्प्लीमेंट करेगा, जिससे कि मेरा मेथड का सिग्नेचर हमेशा सेम रहेगा और मैं इजीली यहाँ पे नए प्रिंटर्स को स्वैप कर पाऊंगा सिंपली एक लाइन के चेंज से। तो अब मेरी प्रोग्राम क्लास की डिपेंडेंसी प्रिंटर पे डायरेक्ट नहीं है, आई प्रिंटर इंटरफेस पे है कि जब तक इस इंटरफेस में चेंज नहीं होगा तब तक मेरे मेथड के सिग्नेचर वगैरह नहीं बदलेंगे। और इससे एक स्टेप आगे अगर हम जाना चाहें तो इसी के आगे आता है डिपेंडेंसी इंजेक्शन भी, जहां पे हम यहाँ पे ऑब्जेक्ट भी क्रिएट नहीं करते और किसी थर्ड पार्टी लाइब्रेरी के थ्रू हमारे कोड में ये प्रिंटर ऑब्जेक्ट को इंजेक्ट कराते हैं। इवन इस स्टेप के बाद आप चाहें तो एक फैक्ट्री डिजाइन पैटर्न यूज कर सकते हैं, जिससे कि हमारी डिपेंडेंसी प्रिंटर से बिल्कुल खत्म हो जाएगी और हम किसी एक फैक्ट्री से ये आई प्रिंटर टाइप का ऑब्जेक्ट ले रहे होंगे और प्रोग्राम क्लास को इवन ये भी नहीं पता होगा कि उसके पास कौन सा पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट आ रहा है, उसे बस ये पता होगा कि ये जो ऑब्जेक्ट है ये एक ऐसी क्लास का है जो आई प्रिंटर इंटरफेस को इम्प्लीमेंट करती है। तो ये थे वो पांच प्रिंसिपल्स जिनसे मिलके हमारे SOLID Principles बनते हैं। आप चाहें तो अपने एग्जिस्टिंग कोड बेस में चेक कर सकते हैं कि कौन सी क्लासेस ऐसी हैं जो इन प्रिंसिपल्स को एक्चुअली फॉलो कर रही हैं और कौन सी क्लासेस ऐसी हैं जो इन प्रिंसिपल्स को फॉलो नहीं कर रही हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें और ऐसी और वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।